हाई फ्रेंड्स वेलकम डुद्ध बिंदास बापू यूट्यूब चैनल और आज हम बात करने वाले हैं एक बुक के बारे में जिसका नाम है दे इंटेलिजन्ट इंवेस्टर स्टोक मार्केट में जो भी इंवेस्टर है वो जानना चाहता है कि वैल्यू इंवेस्टमेंट क इनका फोटो है बेंजामिन ग्राहम का बेंजामिन ग्राहम है जो कि फादर ओफ वेल्यू इन्वेस्टमेंट कहा जाता है उन्जीन को उन्होंने ये बुक लिखी थी और जिसका फर्स्ट पब्लिकेशन यहां पर आप देख सकते 1949 में आया था और वेल्यू इन्वेस्टमे देखेंगे तो वरेन बफेट जिन्होंने इस बुक के बारे में यहां पर थोड़ा सा लिखा है बिलोनियार वरेन बफेट डिसकस्ट दबूक देट चेंज इस लाइफ CNBC में यह एक इनका इंटर्यू था जहां पर इन्होंने बताया था कि यह जो बूक है उन्होंने पढ़ी और वहां से उनका वेल्यू इन्वेस्टमेंट का स्टाइल पूरा चेंज हो गया इस बूक में कौन से दो चेप्टर है जो कि आपको पढ़ने चाहिए तो यहां पर एक और इंटर्यू में यहां पर उन्होंने लिखा था चेप्टर 8 and 20 have been the bedrock of my investing activity for more than 60 years he says I suggest that all investors reach those chapters and reread them every time the market has been especially strong or weak तो आप भी इन चेप्टर 8 और 20 को पढ़ियेगा यह बूक आपको Amazon Flipkart जैसे store से मिल सकती है और यदि आप सर्च करेंगे Google में तो सायद आपको PDF version भी मिल जाए इस बूक को यदि आप पूरा पढ़ना ना चाहिए तो एक दम आसान सा तरीका है आप YouTube में जाए और यहां पर सर्च कीजिए The Intelligent Investor और उसके बाद लिख दीजिए Investor जी तो यह जो पहला वीडियो आपके सामने आयाएगा Intelligent Investor Book Sumrion Hindi जो कि एक Investor जी करके एक बंदा है उनके द्वारा एक वीडियो बनाया गया है कि इस बूक में क्या लिखा है क्या अच्छा है क्या जानना चाहिए ते 19 मिनिट्स का एक वीडियो है जो काफी अच्छा वीडियो है जहां पर उन्होंने काफी सारे पॉइंट्स को पढ़ना ना चाहे तो आप बेजिकली इस वीडियो को देख सकते हैं जो कि काफी अच्छा है और ये Investor जी का एक और वीडियो चारली मुंगर इन्वेस्टम विजडम वीजडम वी काफी अच्छा है चारली मुंगर जो कि वोरन बफेट के पार्टनर है उन्होंने जो कि इन्वेस्टमेंट की स्रेटेजी अपना ही ती वह क्या थी वह आप इस वीडियो में देख सकते हैं Investor जी का ये यूट्यूब channel काफी अच्छा है मैं इनका विडियो रेगिवलर ली देखता हूं आप भीiac़कर कर सकते हैं और इनके वीडियो रेगिलर देख सकते हैं मेरा एम हमेसा आपके लिए यही रहेगा कि मेरे व्यूर्स को कम से कम समय में मैं अच्छी चीज बताऊं और जो भी अच्छी चीज इंटरनेट पे अवेलेबल है उसका मैं रास्ता दिखाऊं ना कि डुपलिकेट चीजे डंप करता रहूं यूट्यूब और इंटरनेट में तो मुझे पता चले कि मेरा ये वीडियो आपको के सा लगा थैंक यू